पुलिस विभाग में महिलाओं के साथ पुरुष कर्मचारी समय की कमी के कारण किसी भी बीमारी की उपेक्षा करते हैं। इसे ध्यान में रखते हुए पुरानी बीमारियों के निदान के लिए एक निःशुल्क शिविर का आयोजन किया गया है। पुलिस कमिश्नर अमितेशकुमार ने अपील की है कि सरकारी विभागों में काम करने वाली महिला अधिकारी और कर्मचारी अधिक से अधिक संख्या में इस शिविर का लाभ उठाएं। मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष प्रकोष्ठ राज्य सरकार के विभिन्न सरकारी विभागों की महिला अधिकारियों और कर्मचारियों की पूर्व कैंसर जांच करेगा। हैदराबाद हाउस में आयोजित एक विशेष शिविर का आज पुलिस आयुक्त ने उद्घाटन किया है। डॉक्टर संदीप पाखले, मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष के प्रमुख के आर सोनपुरी आदि इस समय उपस्थित थे। पहले चरण में पुलिस विभाग में काम करने वाली महिला अधिकारियों और कर्मचारियों की जांच की जाएगी। उसके बाद अन्य विभागों में महिला अधिकारियों और कर्मचारियों की शिविर में विभिन्न चिकित्सा प्रशिक्षण किए जाएंगे। शिविर में ट्यूमर और मधुमेह सहित विभिन्न बीमारियों के लिए मुफ्त जांच और उपचार उपलब्ध कराया जाएगा। पुलिस को इसमें परिवार को भी शामिल करना चाहिए। शिविर उनके लिए अनिवार्य और महत्वपूर्ण है। सप्ताह के प्रत्येक शुक्रवार और शनिवार को प्री स्क्रीनिंग की जाएगी। बीमारी की व्यापकता महिलाओं में अधिक है, इसलिए उन्हें पहली प्राथमिकता दी गई है। अधिकांश समय वे एक निःशुल्क शिविर होने के महत्व का एहसास नहीं करते हैं, लेकिन यह पुलिस और स्वास्थ्य विभाग के बीच एक संयुक्त उद्यम है और शिविर का लाभ उठाना चाहिए, ये उन्होंने कहा। मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी पहल के तहत एक विशेष शिविर में स्त्री रोग विशेषज्ञ और प्रसूति रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राक्षसों की जांच करने जा रहे हैं। शिविर में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन nagpur के निदेशक गीतांजलि बूटी, श्रद्धानंद अनाथालय के सचिव doctor Kuntal Sonpure, Arunya foundation nagpur और school of nursing Hingna, doctor Govinda medical education and research society Sonpure ने परिचय में कहा। शिविर में पुलिस और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों ने भाग लेना चाहिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।